जैसा कि आप यह फ्लोरिंग देख रहे हैं यह है इटेलियन माबल अभी देख लिए इसमें कहीं पी भी आपको जोइंट नजन नहीं आएंगे अभी इस पर मिट्टी पड़ी हुई है बाकी तो और शांदार पॉलिश दिख थी आपको जैसे कि विंडो की जो शेड देख रहे हैं और यो भी यह लाइट जलेगी तो पूरा का पूरा लाइट का जो बॉक्स है वो यह फ्लोरिंग में दिखेगा इस पत्तर का नाम है क्रे प्रिंग क्लर का है तो इसकी रेट आपको 400 रुपे से लगबग मिलेगी और कोई जिसे डार्क क्लर में है और कोई पिंक में भी आ रहा है जैसे बता दूँ मैं भी यह चीज़ देख रहे हैं अगर ऐसा सकी है तो इसकी रेट कम हो जाती है यह पूरा गर में एक ही कलर है की जैसा की वह जोइंट नहीं दिखेंगे काली यह जोइंट बिल्कुल मिला हुआ काली लाइट और डार्क कफ रखे बस पत्त्र में और अब इसको क्लीनिंग किससे करना है वह भी मैं बता दूँ तो और यह पॉलिश जो आपको लाइट टेम चलानी है तो उसके लिए भी व यह देख लिए एक यह तरह का शेंपू है तो इसको पानी में मिक्स कर दीजिए इस पे सब भी लिख रखा है आप मारबल पर यूज कर सकते हैं इसमें इसमें कोई मात्रा नहीं है तो यह देख लिए अशीट और ब्लेज कुछ नहीं है इसक अंदर तो आप यह साधा पान में डालके पूरा शेंपू टाइब जागाने लग जाएंगे इसमें शेंपू ही है तो इसको फ्लोरिंग पे पूरे में डालके आप क्लीन कर दीजिए आपकी पोलिश को कुछ नहीं बिगड़ेगा यह सबसे बेस्ट ओप्शन है आपके लिए और आप कुछ भी एसिटिक आइटम नहीं डाले इस पे एसिट यूज नहीं करना आपको पहली बात हो अगर इसको लाइफ टाइम में आपको फ्लोरिंग को फोलिश पचा के रखना है तो इस पे एसिट नहीं डाले दूसरी चीज जब भी आप इस पे पानी का पोचा लगाएं तो साधे पानी से ही प पानी में जैसे कभी कभी देखा हुआ पकेशन की फ्लेटफर्म पे कहीं कहीं दब्बे हो जाते हैं तो वह पानी की वज़े से भी पानी में खारपन होता है तो अगर हो सके तो अब कोई सभी प्लान तो लगी जाता है गरों में उसका पानी से पोचा लगा दीजिए और 15- क्या पॉलिश के कंडिशन है तो उनको भी में जो टिप्स देखा हैं वो फॉलो किये तो अभी तक भी उनको पॉलिश को कोई जंजेट नहीं है और दूसरा यह कि अगर आपके घर में आप डोग रखते हैं तो जब भी डोग जहां भी बेटता है चलता है तो आपको उसके नीचे कोई चटाई यटाई रख देनी है क्योंकि उसके नाकुंद से आपको यह इसक्रेज आ जाएंगे तो वो भी पॉलिश को डेमेज करेंगे जो भी पालतु जानूर है आपके गर के अंदर रखे को तब और तीसरा है कि इस पे जूते पेनके है जो सॉलिड जूते है हाड जूते हैं ओपेन के आपको नहीं चलना है क्योंकि जब आप बाढ़ जाते हैं तो उसकी थोड़े को मिट्टी के करन जूते के नीचे लग जाते हैं तो जब गर में आते हैं तो मिट्टी के करन से ही जब आप चलते हैं तो उसके यह फ्लोरिंग पर इसके जा जाते है तो इससे आपकी पॉलिश ख्राब हो जाती है अगर आप पेनना भी चाहें जूते हैं तो चपल पेनना भी चाहें तो सौप्ट सौप्ट चपल आजकल मार्केट में बहुत ही मिल रहे हैं तो सौप्ट आप चपल घर के अंदर यूज़ कर सकते हैं तो देखिए जैसे मैं पूरा फ्लोरिंग बता देखता हूं इसका लुक कैसा आएगा क्रेमा मार्फिल है यह पत्तर का नाम तो देखिए इस अगर आप कभी भी क्रेमा मार्फिल लगाना हो तो आप आइडिया ले सकते हैं इससे बहुत इच्छा शांदर कलर है इनना पूरा कीचन में यही लगवाया है धन्यवाद दोस्तों अगर वीडियो चल लगा हूँ तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए और आने वाले समय में बहुत ही अच्छे-च्छे में आपके वीडियो लाता रहूंगा थैंक्स